shahrukh khan की बात बताता हूँ क्योंकि shahrukh khan की स्टोरी राजेश खन्ना से जुड़ी हुई है। shahrukh khan अपने आप को राजेश खन्ना जैसा बड़ा सुपरस्टार बनाना चाहते थे। अच्छा, मैं उनको जानता नहीं था। उनकी एक ही फिल्म बाजीगर रिलीज हुई थी, वो फिल्म हिट हुई थी, उनका नाम था, पोस्टर देखे थे, फिल्म भी देखी थी मैंने। तो मैं एयरपोर्ट पर खड़ा था दिल्ली से मुंबई जाने के लिए, तो मैंने सामने देखा कि shahrukh khan खड़े हैं, मैं जानता नहीं था इसलिए मैंने उनसे बात नहीं की। तो थोड़ी देर में वो मेरे पास आए, सर, मैंने कहा बताइए। सर मैं आपको जानता हूँ। मैंने कहा चलिए अच्छी बात, मैं भी आपको जानता हूँ। सर I hate you. तो मुझे समझ नहीं आया, मैंने कहा क्यों, आप क्यों मुझे हेट करते हैं? सर ये जो अभी सफाई कर रही थी ना ये औरत यहाँ पर, मैंने कहा हाँ, जो पोंछा लगा रही थी एयरपोर्ट पे, वो आपके पास आई, उसने कहा कि रजत सर आप हटेंगे? मेरे पास आई, कहते ए शाहरुख हट। कहने लगे मैं ए शाहरुख और आप शर्मा साहब। तो मैंने कहा इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? अरे साहब आप जानते हैं आप कभी उल्टा लटके हैं? मैंने कहा मैं क्यों उल्टा लटकूंगा? कहने लगे मैं अभी तीन घंटे पेड़ पर उल्टा लटक के आ रहा हूँ, इतनी मेहनत करते हैं और ये कहते हैं ए शाहरुख और आप शर्मा साहब, मैं क्या करूं, चश्मा लगाऊं, कंप्यूटर लगाऊं? तो इतनी इंटरेस्टिंग बातें वो कर रहे थे। फिर उसके बाद हम लोग फ्लाइट में साथ बैठे और पूरी फ्लाइट में उन्होंने अपनी बातों से, अपने विट से दिल जीत लिया। फ्लाइट लैंड की, उस वक्त तक हमारी दोस्ती हो चुकी थी। फिर वो जिस गाड़ी में बैठे तो उन्होंने कहा कि ये ड्राइवर राजेश खन्ना का है, ये गाड़ी राजेश खन्ना की है और मुझे ऐसा सुपरस्टार बनना है और आप मुझे सुपरस्टार बनाएंगे। तो मैंने कहा मैं क्या कर सकता हूं, मुझे Apkee adalat में। अब मैंने जब अपनी टीम के लोगों से डिस्कस किया तो लोगों ने कहा कि भाई इसकी एक फिल्म आई है, आपने अभी तक एक ही फिल्म स्टार को बुलाया है, वो है राजेश खन्ना, इतने बड़े लेजेंड, इतने बड़े सुपरस्टार, अब कहाँ शाहरुख? लेकिन मैंने कहा इसका विट बहुत अच्छा है, ये जवाब देने में बहुत तेज है, ट्राई करते हैं। वो स्टूडियो में आए, हमारी एक कुलीग थी सीमा, बहुत छोटी सी थी, बहुत पतली सी। तो शाहरुख ने वो कटघरे में बैठे और रिकॉर्डिंग शुरू उससे पहले उन्होंने सिगरेट पीना शुरू कर दिया। तो सीमा ने आके कहा कि ये आप सिगरेट यहाँ नहीं पी सकते। तो मुझे बुलाया, रजत साहब ये इतनी सी लड़की है, इतनी बड़ी बात कर रही है, मुझे कह रही है सिगरेट मत पियो, ये कैसे चलेगा? खैर उनका प्रोग्राम रिकॉर्ड हुआ, वो कैसा सुपर हिट हुआ वो प्रोग्राम, कैसा विट उन्होंने दिखाया ये तो आपने देखा है। लेकिन उस प्रोग्राम के टेलीकास्ट होने के बाद वो मुझे मिलने आए और उन्होंने मुझे कहा कि अगर पहले पाँच हज़ार लोग मुझे देखते थे, Apkee adalat के बाद पाँच लाख लोग मुझे देखते हैं, ये आपका।